Bihar में एक लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में Supreme Court में आज सुनवाई होनी है। आपको बता दें कि Supreme Court शिक्षक नियुक्ति के मामले में Bihar सरकार की अर्जी पर आज सुनवाई करेगा और जस्टिस एम एम सुंदरेश की बेंच इस मामले में सुनवाई करेगी। इस पर उत्सुकता बनी हुई है। Bihar में एक लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा शिक्षकों की नियुक्ति का भविष्य इस सुनवाई पर टिका हुआ है। Bihar सरकार ने शिक्षक नियुक्ति को लेकर के Supreme Court में अर्जी दाखिल की थी। दरअसल ये मामला बीएड पास शिक्षक अभ्यर्थियों से जुड़ा हुआ है। Bihar लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी ने करीब दो सप्ताह पहले ये तय किया था कि बीएड पास प्राइमरी यानी कि पहली से पांचवी टीचर नहीं बन सकते हैं। उसके बाद शिक्षक भर्ती में शामिल तीन लाख नब्बे हज़ार बीएड पास कैंडिडेट्स के रिज़ल्ट पर रोक लगा दी गई थी। बीपीएससी ने यह तय किया है कि सिर्फ़ डीएलएड पास उम्मीदवारों का ही रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। बीपीएससी ने यह फैसला Supreme Court के आदेश के कारण लिया। Supreme Court ने हाल ही में राजस्थान में शिक्षक बहाली के मामले में प्राइमरी टीचर के लिए बीएड की योग्यता को समाप्त कर दिया था। कोर्ट ने यह कहा था कि उसके फैसले के बाद बीएड डिग्रीधारी छात्र प्राइमरी शिक्षक के लिए योग्य नहीं होंगे। सिर्फ़ बीटीएस या फिर डीएलएड डिग्री वाले ही छात्र कक्षा पांचवी तक पढ़ाने के लिए पात्र माने जाएँगे। ऐसे में Supreme Court का फैसला तब आया था जब Bihar में शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया चल रही थी। इस बीच ये मामला पटना हाईकोर्ट भी पहुँचा। पटना हाईकोर्ट में Bihar सरकार ने ये दलील दी थी कि बीएड वालों को प्राइमरी टीचर नहीं बनने का फैसला Bihar के सब संबंध में नहीं है। दरअसल Supreme Court के फैसले से ये क्लियर नहीं हो रहा था कि ये Bihar में लागू होगा या फिर नहीं। वहीं आपको बता दें कि 22 सितंबर को पटना हाईकोर्ट ने Bihar सरकार की दलील को खारिज कर दिया और कहा कि Supreme Court का फैसला Bihar में भी लागू होगा, यानी कि Bihar की शिक्षक नियुक्ति में बीएड पास अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर नहीं बन सकेंगे। पटना हाईकोर्ट के इसी फैसले को आधार बनाकर के Bihar सरकार ने Supreme Court में एलएलपी दायर की थी। Bihar सरकार का ये कहना है कि उसे बीएड पास अभ्यर्थियों को प्राइमरी टीचर के पद पर नियुक्ति करने की इजाज़त दी जाए। वहीं इसके बाद आज इस मामले में Supreme Court में सुनवाई होनी है, जिस पर नज़र टिकी रहेगी किस तरीके से तमाम बीएड अभ्यर्थियों को एक बड़ा झटका लगा है। उसके बाद आज Supreme Court में इस मामले में क्या सुनवाई होती है, ये देखना बेहद अहम होगा।
Anjali couture a house of design lehenga, जहाँ आपको मिलता है bridal lehenga, crop top lehenga, engagement lehenga और मनपसंद डिजाइन में पार्टी वेयर लहंगा। खुद का डिजाइन लाएँ और स्पेशल लहंगा बनवाएँ। Anjali couture, Pragati tower, second floor, Saguna Mod, Sant Karen secondary school के सामने, बालाजी नगर, पटना। हमारा नंबर है eight seven eight nine one five zero eight six one.
ये लो मुँह मीठा करो। आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया। अब हम पूर्णिया वापस जाएँगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने बिज़नेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूँ। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.